Hello friends, welcome to GK KRAZE. Friends, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि दोस्तों हम इस वीडियो में अब तक आपके आरआरबी NTPC एग्जाम में जितने भी static gk के सवाल पूछे गए हैं वह सब हम डिस्कस करेंगे। 28 दिसंबर से 17 फरवरी तक जितने भी static gk से सवाल पूछे गए हैं सबको मैंने एक साथ कलेक्ट किया है। सब मिला करके 500 से भी ज़्यादा क्वेश्चन हो रहे हैं। इसका जो पार्ट वन वीडियो में हम 200 के आसपास क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं और आज का वीडियो है पार्ट टू, जिसमें कि हम 150 के आसपास सवाल डिस्कस करेंगे। वीडियो के अंत तक जरूर देखिएगा। यही सवाल ही दोस्तों आपके NTPC एग्जाम अगर खत्म नहीं हुआ तो उसी में हूबहू पूछे जा रहे हैं। चार पांच सवाल तो दोस्तों इसी वीडियो से ही आपको मिल जाएंगे। मैं डिटेल्स में भी सभी क्वेश्चन का बताऊंगा। और अगर आप ग्रुप डी एग्जाम देने वाले हैं तो दोस्तों वहां पे भी दोस्तों यही सवाल ही रिपीट होने वाले हैं। तो इस वीडियो को आपको किसी भी हालत में पूरा देखना है। इसका pdf कैसे डाउनलोड करना है और अब तक जितने भी सवाल पूछे गए हैं आपके ज्योग्राफी, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, computer हो गया, पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स, सभी का दोस्तों pdf कैसे डाउनलोड करना है इस वीडियो का आखिरी में मैं बता दूंगा। और किसी भी टॉपिक का अगर वीडियो चाहते हैं तो उसका लिंक इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। हमारा प्लेलिस्ट में भी सब कुछ आपको मिल जाएगा। दोस्तों बड़ी मेहनत से ये वीडियो मैंने आपके लिए बनाया है, तो वीडियो को जरूर लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं। इसी तरह के दोस्तों टू द पॉइंट कंटेंट पाने के लिए आपके रेलवे एग्जाम के लिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों पार्ट टू वीडियो का पहला सवाल देखते हैं। काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि आसाम में स्थित है, ये किस जानवर के लिए प्रसिद्ध है, सवाल पूछा गया था। इसका सही आंसर होगा दोस्तों ये एक सींग गेंडा जो वन हॉर्न राइनोसोरस होते हैं उसके लिए प्रसिद्ध है। और ये भी सवाल पूछा गया था कि यहाँ पर जो जानवर होते हैं काजीरंगा नेशनल पार्क में उनको खतरा है किस नेशनल हाईवे की वजह से, तो नेशनल हाईवे 37 इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। सवाल पूछा गया था स्पेन और मोरक्को को अलग करने वाला जलसंधि कौन सी है। स्पेन देश और मोरक्को देश को दोस्तों अलग करता है स्ट्रेट ऑफ गिब्राल्टर, नाम को याद रखिए, गिब्राल्टर का जलसंधि इसको अलग करता है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, अनटचेबल एंड कुली ये जो उपन्यास है इसके लेखक कौन है? मुल्क राज आनंद इसका सही आंसर होगा, याद रखिए। नेक्स्ट देखते हैं, सीआईएसएफ की स्थापना कब हुआ था? सीआईएसएफ इसका Full form क्या है? सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। इसका स्थापना दोस्तों हुआ था 10 मार्च 1969 को हुआ था, याद रखिए। सीआईएसएफ का स्थापना पूछा गया था। नेक्स्ट दोस्तों पूछा गया था यूरोपियन यूनियन में कार्यकारी फैसला यानी जो एग्जीक्यूटिव डिसीजन कौन लेता है, इसका जो सही आंसर हो जाएगा यूरोपियन कमीशन लेता है। ओके, ये पूछा गया था यूनाइटेड नेशन से संबंधित, सॉरी यूरोपियन यूनियन से संबंधित। नेक्स्ट है दोस्तों एसबीआई का स्थापना कब हुई थी? एसबीआई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना हुआ था 1 जुलाई 1955 को।
नेक्स्ट दोस्तों पूछा गया था एसबीआई का पुराना नाम, जो पूर्व नाम क्या था, ये सवाल दो से तीन बार भी रिपीट हुआ है। इसका सही आंसर होगा Imperial Bank of India, SBI का पूर्व नाम था। दोस्तों नेक्स्ट पूछा गया था कश्मीरी स्टैग यानी जो कश्मीरी हंगुल होते हैं ये किस नेशनल पार्क में पाए जाते हैं, यह सवाल पूछा गया था। इसका सही आंसर होगा दचीगाम नेशनल पार्क में ये पाया जाता है, याद रखिए। दोस्तों नेक्स्ट सवाल पूछा गया था भारत में किसको राष्ट्रपति बनने से पहले भारत रत्न का पुरस्कार मिल गया था? इसका जो सही आंसर होगा सर्वपल्ली राधाकृष्णन को। केसरी न्यूज़पेपर, जो केसरी न्यूज़पेपर है इसके संपादक कौन है, सवाल पूछा गया था। सही आंसर हुआ दोस्तों ये इसके संपादक हैं लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। और दोस्तों ये एक मराठी अखबार है और इसका स्थापना कब किया गया था? 4 जनवरी 1881 को। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था रामोन मैग्सेसे अवार्ड किसे मिला है, सवाल पूछा गया था 2019 का अवार्ड किसे मिला है। आपके ऑप्शन में था रवीश कुमार, भारत की पत्रकारिता पत्रकारिता रवीश कुमार को मिला है। दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था माइकल जैक्सन के साथ 1991 में रिलीज हुए ब्लैक एंड व्हाइट सॉन्ग, उस सॉन्ग का नाम है ब्लैक एंड व्हाइट सॉन्ग, उसमें दोस्तों एक डांसर ने ओडी हमारा भारत का किस शास्त्रीय नृत्य किया था उस गाने में? सही आंसर होगा दोस्तों ओडिसी डांस, ओडिसी नृत्य किया था, ओडिसी डांस इसका सही आंसर होगा। और ये किस राज्य का नृत्य है आपको पता होगा, ओडिशा का है। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? सही आंसर हो जाएगा गणेश वासुदेव मावलंकर। ओके, इनको जी भी मावलंकर नाम से याद रखिए, जी भी मावलंकर। क्या मुझे अभी आप बता सकते हैं अभी वर्तमान के समय में लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? चलिए बताइए। और ये भी बताइए कि लोकसभा के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन है? चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्रिक्स में अंतिम सदस्य देश कौन सा है? और इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों साउथ अफ्रीका यानी दक्षिण अफ्रीका। चलिए ब्रिक्स का Full form जानते हैं। BRICS, B R I C S, मेरे साथ साथ बोलिए। बी से हो गया ब्राजील, आर से हो गया रसिया, आई से हो गया इंडिया, सी से हो गया चाइना एंड एस से हो गया साउथ अफ्रीका। इसका स्थापना दोस्तों कब हुआ था? 2009 में हुआ था। इसी तरह के सवाल पूछे जा रहे हैं कि इसका स्थापना कब हुआ था, इसको याद रखिएगा। और ये भी आपको याद रखना है दोस्तों, ब्रिक्स का जो ट्वेल्थ समिट हुआ था, 12 नंबर का समिट हुआ था 2020 में, वो कहाँ पे हुआ था? रसिया। रसिया इसको होस्ट किया था, ये वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए हुआ था। और दोस्तों ब्रिक्स से रिलेटेड इसको भी याद रखना है कि ब्रिक्स का जो समिट हुआ था, 12वां समिट 2020 में हुआ था, वो कहाँ पे हुआ था, वो किसने होस्ट किया था? सी आंसर हो जाएगा रसिया ने किया था 2020 का। और 2021 का कहाँ पे होने वाला है? हमारा इंडिया में होने वाला है। इसको याद रखिए, काफी महत्वपूर्ण है, आपके शिफ्ट में जरूर पूछा जाएगा ये। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था एफ ए ओ का Full form क्या है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों एफ ए ओ का Full form है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन।
Computer में ये कंप्यूटर का सवाल है, इसके लिए सेपरेट वीडियो आपको मिल जाएगा जिसमें कि हम डेढ़ सौ के आसपास कंप्यूटर के क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, उसका लिंक इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको। दोस्तों नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र की कौन सी संस्था पर्यावरण संबंधी गतिविधियों का नियंत्रण करती है? इसका सही आंसर होगा यूएनईपी। और इसका Full form क्या है? यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम। इसका स्थापना कब हुआ था इसको ठीक से याद रखिए, 5 जून 1972 को। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? केन्या का नैरोबी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, कुना ये किस देश की मुद्रा है? कुना किस देश की मुद्रा है? क्रोएशिया इसका सही आंसर होगा। दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन यानी सार्क, इसका स्थापना कब हुआ था? सार्क का Full form क्या है जान लीजिए इंग्लिश में, South Asian Association for Regional Cooperation. इसका दोस्तों स्थापना कब हुआ था? 8 दिसंबर 1985 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे स्थित है? बांग्लादेश का ढाका में। अगला सवाल देखते हैं, यूनेस्को विश्व विरासत सूची में कौन सा साइट सम्मिलित है? जो आपके ऑप्शन में दिए गए थे, खजुराहो ग्रुप ऑफ मूवमेंट्स इसका सी आंसर होगा। हमारे भारत में जितने भी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं सभी का लिस्ट हमारा gk kraze Application में आपको मिल जाएगा, आज ही मैंने अपडेट किया है। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, who is the father of Indian civil service? Indian civil service के जनक किसे माना जाता है? सी आंसर होगा लॉर्ड कॉर्नवालिस को। ओके, अगला सवाल दोस्तों पूछा गया था, जी सैट सिक्स ए ये कब लॉन्च हुआ था? इसको दोस्तों 2018 का मार्च 29 तारीख को लॉन्च किया गया था। ओके दोस्तों, इस बार के NTPC एग्जाम में ये एग्जैक्ट डेट ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं। ओके, आपको पूरा एग्जैक्ट डेट याद रखना है। मार्च 29 दिया होगा, मार्च 28 दिया होगा, मार्च 25 भी दिया होगा, इसलिए ये एक डेंजरस क्वेश्चन है आपके लिए। तो याद रखिए कहाँ से लॉन्च किया गया था, श्रीहरिकोटा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो वाघा बॉर्डर ये कहाँ स्थित है? वाघा बॉर्डर सही आंसर होगा अमृतसर में स्थित है, पंजाब का अमृतसर में। नेक्स्ट है, मिजो नेशनल फ्रंट के संस्थापक कौन है? मिजो नेशनल फ्रंट के संस्थापक हैं पू लालडेंगा। याद रखिए इसका स्थापना 1961 में हुआ था, यह सवाल पूछा गया था। नेक्स्ट सवाल है, निम्न में से कौन सी एक सैनिक छावनी है? ओके, जो ऑप्शन में दिए गए थे उनमें से दोस्तों जालंधर में एक सैनिक का छावनी यानी कैंटोनमेंट स्थित है, ये सवाल पूछा गया था। दोस्तों अगला सवाल है, देवी अहल्या बाई होलकर एयरपोर्ट ये कहाँ स्थित है? सवाल पूछा गया था, मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भीमराव अंबेडकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये कहाँ स्थित है? ये महाराष्ट्र का नागपुर में स्थित है। अगला सवाल देखते हैं, सिक्किम में मास्क मुखौटों पहनकर कौन सा नृत्य किया जाता है? मास्क मुखौटा पहन करके दोस्तों कौन सा नृत्य किया जाता है? उस नृत्य का नाम है लामा डांस। ओके, उसको छम डांस भी कहते हैं। कहाँ पे किया जाता है? सिक्किम राज्य में। अगला सवाल है, बांस का फूल गिरने से क्या होता है? दोस्तों बांस का फूल गिरने से जो आपके ऑप्शन में दिया गया था वो था दोस्तों वहाँ पे चूहे आ जाते हैं, क्योंकि उस जगह जो फूल गिरता है वो चूहा का एक खाना होता है, तो चूहों की संख्या बढ़ जाता है। ये आपके ऑप्शन में दिया गया था, चूहों की संख्या बढ़ जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था IPBES, इसका Full form क्या है? इसका जो सही आंसर होगा inter governmental science policy platform on biodiversity and ecosystem service, ये इसका Full form है। और उसमें Full form से रिलेटेड जितने भी सवाल आपके NTPC एग्जाम में पूछे गए हैं उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बना दिया है जिसमें कि डेढ़ सौ के आसपास हमने क्वेश्चन डिस्कस किया है। ओके दोस्तों, क्या करना है आपको, इस चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारा प्लेलिस्ट में जाना है, वहाँ पे NTPC एग्जाम में जितने भी टॉपिक के सवाल पूछे गए हैं टॉपिक वाइज सभी को मैंने शामिल करके एक प्लेलिस्ट बना दिया है। ओके, सभी प्लेलिस्ट के वीडियो को देख लीजिएगा, तो इससे आपको काफ़ी फायदा होगा। ग्रुप डी एग्जाम में भी दोस्तों इसी तरह के सवाल पूछे जाने वाले हैं। अगला सवाल है G S L V Mark three का निकनेम क्या है? इसका निकनेम है fat boy and Baahubali. Okay, G S L V Mark three. Next सवाल है यूनाइटेड नेशन यूनिवर्सिटी कहाँ पर स्थित है? सी आंसर होगा जापान का टोक्यो का शिबुया में स्थित है यूनाइटेड नेशन यूनिवर्सिटी, ये सवाल पूछा गया था। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था नहीं है? सवाल पूछा गया था निम्न में से कौन सा यूनाइटेड ऑर्गेनाइजेशन नहीं है? सी आंसर हो जाएगा दोस्तों डीआरडीओ। ये इंडिया का दोस्तों defence research and development organisation है, ये यूएन के तहत नहीं आता है, ये सवाल पूछा गया था। और डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है। स्थापना हुआ था 1958 को। इसके चेयरमैन कौन है? सतीश रेड्डी, ये भी एग्जाम में पूछा गया था। अगला सवाल दोस्तों पूछा गया था सैटेलाइट से संबंधित भारतीय वायुसेना के लिए जी सैट सेवन ए संचार उपग्रह को किसने विकसित किया था? जी सैट सेवन ए ये जो संचार उपग्रह है, जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, इसको इसरो ने डेवलप किया था। और इसको लॉन्च किससे किया गया था? G S L V Mark two F eleven से। और कब लॉन्च किया गया था इसको भी याद रखिए, 19 दिसंबर 2018 को लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट सवाल है भारत में प्रथम मेट्रो कब और कहाँ चली थी? भारत में प्रथम मेट्रो दोस्तों ये कोलकाता में चला था, कोलकाता इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है दोस्तों हॉर्नबिल उत्सव ये कहाँ का उत्सव है? हॉर्नबिल उत्सव दोस्तों ये नागालैंड का फेमस उत्सव है, याद रखिएगा हॉर्नबिल फेस्टिवल, ये बार बार एग्जाम में रिपीट होता है, याद रखिए। नेक्स्ट है पक्षियों का अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑर्निथोलॉजी कहते हैं, इसको याद रखिए। और ये तो कंप्यूटर का सवाल है। दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था किसे ईस्ट इंडिया का स्कॉटलैंड कहते हैं, यानी ईस्ट का स्कॉटलैंड किसे कहते हैं, शायद सवाल ये पूछा गया था। Scotland of the east Shillong को कहते हैं, जो कि मेघालय में स्थित है। नेक्स्ट दोस्तों है सबसे ऊंचा युद्ध मैदान कौन सा है? सबसे ऊंचा युद्ध मैदान है साइकन ग्लासियर, जो कि इंडिया का है। नेक्स्ट है India the future is now, India the future is now ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? शशि थरूर, इसका सही आंसर होगा। ओके, ये सवाल भी बार बार रिपीट होता है। नेक्स्ट है the test of my life, ये जो पुस्तक है इसको किसने लिखा है? Yuvraj Singh, the test of my life.
नेक्स्ट है, मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? जो वोटर्स डे कब मनाया जाता है? सही आंसर होगा 25 जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, Indira Gandhi institute of development research ये कहाँ स्थित है? ये जो इंस्टीट्यूट ये कहाँ पे स्थित है? मुंबई में स्थित है, महाराष्ट्र का मुंबई में स्थित है। पृथ्वी दिवस यानी अर्थ डे कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर होगा 22 अप्रैल को मनाया जाता है अर्थ डे, याद रखिए। राजस्थान के किस जिले में होली पर हाथी महोत्सव मनाया जाता है? सवाल पूछा गया था किस जिले में होली पर हाथी महोत्सव मनाया जाता है, तो इसका सही आंसर होगा जयपुर सिटी, राजस्थान का जयपुर सिटी में मनाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, एगमार्क का हेड ऑफिस कहाँ पर स्थित है? जो एगमार्क का दोस्तों हेड ऑफिस है फरीदाबाद में स्थित है, जो कि हरियाणा में है। ओके, फरीदाबाद में स्थित है। नेक्स्ट है, कौन सी micro blogging and social networking website नहीं है? ये सवाल पूछा गया था, आपके जो ऑप्शन में दिए गए थे उनमें से सही आंसर हो जाएगा पिन इंटरेस्ट, ये micro blogging and social networking website नहीं है। नेक्स्ट है, कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र का स्थायी सदस्य नहीं है? स्थायी सदस्य कौन सा देश नहीं है, जो आपके ऑप्शन में दिए गए थे उनमें से दोस्तों कनाडा इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, विश्व वन्यजीव दिवस यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे कब मनाया जाता है? सही आंसर होगा 3 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, पशु कल्याण विकास बोर्ड किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों ministry of fisheries and animal husbandry and dairy के अंतर्गत आता है, याद रखिए मंत्रालय का नाम है ये। और नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है पेटा इंडिया का स्थापना कब हुआ था? और पेटा का Full form भी दोस्तों पूछा जाता है, इसलिए याद रखिए PETA, इसका Full form है पी से हो गया दोस्तों people, people for the, E से हो गया एथिकल, टी से हो गया ट्रीटमेंट, ए से हो गया animals, people for the ethical treatment of animals. इसका स्थापना हुआ था 2000 ईस्वी में, ओके, सन 2000 में मुंबई में हुआ था। अगला सवाल दोस्तों पूछा गया था किस शहर में शिप्रा नदी के तट पर कुंभ मेला होता है, यह सवाल पूछा गया था। उज्जैन शहर इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है दोस्तों, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर होगा 11 मई को मनाया जाता है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस। अगला सवाल है दोस्तों, पहला सोशल मीडिया वेबसाइट कौन सी है? सिक्स डिग्रीज डॉट कॉम, याद रखिए सिक्स डिग्रीज डॉट कॉम ये पहला सोशल मीडिया वेबसाइट है। ओके दोस्तों, कुछ सवाल कंप्यूटर के भी यहाँ पे आ गए हैं। ये सवाल आपको कंप्यूटर का वीडियो में नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पे ये गलती से आ गए हैं, तो इसको यहाँ से ही आपको याद रखना है। नेक्स्ट है last Indian Oscar in best foreign language film category किसको मिला था?
सही आंसर होगा दोस्तों विलेज रॉकस्टार मूवी को मिला था। ओके, किस कैटेगरी में? Best foreign language film category में मिला था। नेक्स्ट है, शक संवत का प्रथम महीना कौन सा होता है? शक संवत का दोस्तों प्रथम महीना होता है चैत्र महीना। First month of Shaka Samvat in Chaitra, ये सवाल पूछा गया था। नेक्स्ट दोस्तों पूछा गया था, बर्दोछाम नृत्य किस राज्य का प्रचलित नृत्य है? सही आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश का। नेक्स्ट है, पहला बायो रिफाइनरी यानी फास्ट बायो रिफाइनरी प्लांट कहाँ पर खोला गया था? सही आंसर होगा ये हमारा भारत का पहला बायो रिफाइनरी पूछा गया है तो महाराष्ट्र में खोला गया था। याद रखिएगा महाराष्ट्र का पुणे जिला में खोला गया था। नेक्स्ट है, किसका मुख्यालय कोलकाता में स्थित है? किसका मुख्यालय? जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इसका भी मुख्यालय कोलकाता में स्थित है। बोटानिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इसका भी कोलकाता में ही स्थित है। नेक्स्ट है, किस राज्य में एक से ज़्यादा लोकसभा सीट है? ओके, ये सवाल पूछा गया था और आपके जो ऑप्शन में दिए गए थे उनमें से मेघालय इसका सही आंसर होगा। तो याद रखिएगा किस राज्य में कितने लोकसभा सीट हैं। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है? 2 दिसंबर को मनाया जाता है प्रदूषण नियंत्रण दिवस। दोस्तों नेक्स्ट सवाल पूछा गया था, यूएनओ का प्रथम महासचिव कौन थे? इसका सही आंसर होगा ट्रिगवे ली। ओके, नाम को याद रखिए, ट्रिगवे ली, ये नॉर्वे देश से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया का first biofuel power flight Delhi से किसके मध्य चलाई गई थी? इंडिया का यानी भारत का पहला बायोफ्यूल पावर फ्लाइट दोस्तों दिल्ली से देहरादून के बीच में चलाई गई थी। देहरादून इसका सही आंसर होगा। और इसको ऑपरेट किसने किया था? स्पाइस जेट कंपनी ने किया था। कब चलाई गई थी? 27 अगस्त 2018 में चलाई गई थी। नेक्स्ट है दोस्तों, National Stock Exchange of India Limited यानी एनएसई का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट है, रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? लिटरेचर के फील्ड में यानी साहित्य के क्षेत्र में। क्या मुझे आप बता सकते हैं किस नोबेल के लिए इनको दिया गया था? ओके, उम्मीद है आप सभी लोगों को पता होगा किस नोबेल के लिए दिया गया था इनको नोबेल प्राइज। चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए। विश्व में प्रथम न्यूक्लियर रिएक्टर कौन सा है जिसमें यू यानी यूरेनियम 233 का उपयोग किया जाता है? कमेनी इसका सी आंसर होगा, याद रखिए। नेक्स्ट है, किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था का गठन सबसे पहले हुआ? इसका सी आंसर होगा द लीग ऑफ नेशन, इसका गठन सबसे पहले हुआ था और इसका नाम बदल करके बाद में इसको रिप्लेस किया गया किससे? यूनाइटेड नेशन से, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हुड़किया बोल कृषि गीत ये किस राज्य में प्रचलित है? ये सवाल पूछा गया था। उत्तराखंड इसका सही आंसर होगा।
दोस्तों नेक्स्ट सवाल पूछा गया था 1972 से पहले किस राज्य का नाम नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी था? किस राज्य का नाम? इसका सही आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश, याद रखिए। नेक्स्ट सवाल है, अंशुला कांत विश्व बैंक समूह की मुख्य वित्तीय अधिकारी और प्रबंधक निषेधक हैं, प्रबंध निषेधक हैं यानी एमडी और सीईओ हैं। तो इससे पहले इन्होंने यानी जो अंशुला कांत किस बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर थे? सही आंसर होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के मैनेजिंग डायरेक्टर थे। नेक्स्ट है, विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन है? Who is the president of World Bank सवाल पूछा गया था। डेविड मालपास इसका सही आंसर होगा। और इसके सीएफओ एंड एमडी कौन है? जैसे कि मैंने अभी आपको बताया अंशुला कांत, ये भारतीय हैं, इसलिए सवाल बार बार इनसे पूछा जा रहा है। तो नेक्स्ट सवाल है, मुंबई में स्थित जो ताज होटल, मुंबई का जो ताज होटल है, इसको किसने बनवाया था? जामशेदजी टाटा ने इसको बनवाया था, याद रखिए। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, 1973 में जो प्रोजेक्ट टाइगर को लॉन्च किया गया था, इसके तहत पहला टाइगर रिजर्व किसको बनाया गया था? कौन सा नेशनल पार्क को पहला टाइगर रिजर्व के नाम से घोषित किया गया था? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क को, ओके, जो कि उत्तराखंड में स्थित है। मोतियों का शहर किस शहर को कहा जाता है? हैदराबाद शहर को कहा जाता है मोतियों का शहर, ओके। इसे दोस्तों निजाम का शहर भी कहा जाता है, याद रखिएगा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल पूछा गया था कि north south and east corridor का जंक्शन कहाँ पर स्थित है? North south and east corridor का जंक्शन दोस्तों झांसी में स्थित है, उत्तर प्रदेश का झांसी में। दोस्तों अगला सवाल है, कोलकाता में परमाणु ऊर्जा विभाग का कौन सा अनुसंधान केंद्र नहीं है? इसका जो सी आंसर होगा ये वाला ऑप्शन में दिया गया था Raja Raman, Raja Raman centre for advance technology. इसका जो हेडक्वार्टर है दोस्तों मध्य प्रदेश का इंदौर में स्थित है। नेक्स्ट है दोस्तों, इनसाट वन बी सैटेलाइट उपग्रह कब लॉन्च हुआ था? इनसाट वन बी सैटेलाइट इसको 1983 को लॉन्च किया गया था, ओके, 30 अगस्त 1983 को। देखिए किस तरह के डिफिकल्ट सवाल पूछे गए थे ये जो तारीख से संबंधित। नेक्स्ट है, which railway runs parallel to Arab Sagar? कौन सा रेलवे अरब सागर से समांतर चलता है? कोंकण रेलवे इसका सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, सर्वाधिक रेलवे लाइन किस राज्य में है? सबसे ज़्यादा रेलवे लाइन यानी जो रेलवे रूट किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है दोस्तों, पहला पूर्ण स्वामित्व वाला जो कंप्लीटली इंडिपेंडेंट भारतीय बैंक कौन सा है जो कि अभी भी अस्तित्व में है? तो इसका सही आंसर होगा पंजाब नेशनल बैंक। इसको कब फाउंड किया गया था, कब इसका स्थापना किया गया था? 1894 को। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर स्थित है? कलकत्ता का दमदम में स्थित है, जो कि वेस्ट बंगाल का एक सिटी है।
नेक्स्ट है एएलयू का Full form क्या है, छोड़िए इसको, ये कंप्यूटर का सवाल है, अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है पवन ऊर्जा उत्पादन क्षमता में प्रथम राज्य कौन सा है? हमारा भारत का विंड एनर्जी प्रोडक्शन में फर्स्ट रैंक में कौन सा राज्य आता है? तमिलनाडु, इसका सही आंसर होगा। यह सवाल भी दो तीन बार रिपीट हुआ है। दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था, पहली बार विश्व कप में किस वर्ल्ड कप में, ये क्रिकेट से संबंधित सवाल है, ओवरों को कम करके 50 ओवर किया गया था किस वर्ष? यानी दोस्तों आपको पता होगा जो 50-50 का मैच होता है, जो वनडे का मैच होता है, उसमें 50 ओवर अभी खेले जा रहे हैं। तो उससे पहले वो 60 ओवर का मैच चलता था। 60 ओवर से 50 ओवर कब किया गया? याद रखिए 1987 से। ओके, जो पहला मैच कब हुआ था, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में मैच हुआ था, उसी से इसको लागू किया गया। नेक्स्ट है राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के अंतर्गत ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर कहाँ तक है? ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर दोस्तों ये पोरबंदर से सिलचर है, सिलचर तक है। सिलचर आसाम में स्थित है, पोरबंदर गुजरात में स्थित है। दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था पुलित्जर प्राइज, पुलित्जर प्राइज कौन देता है? ये यूएसए का कोलंबिया यूनिवर्सिटी देता है पुलित्जर प्राइज, याद रखिए। नेक्स्ट है लंदन किसी किस नदी के किनारे स्थित है? लंदन शहर किस नदी के किनारे स्थित है? सी आंसर होगा थेम्स नदी के किनारे स्थित है, थेम्स। नेक्स्ट है राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान यानी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? गोवा में स्थित है, गोवा का डोना पाउला में स्थित है। नेक्स्ट भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो फर्स्ट इलेक्शन कमिश्नर भारत के कौन है? सुकुमार सेन, इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था सार्क का Full form क्या है? सार्क का Full form है South Asian Association of Regional Cooperation. इसको 1985 को स्थापना किया गया था और इससे बार बार सवाल पूछे जा रहे हैं। सार्क के जो कंट्री मेंबरशिप कंट्री कौन है उनको भी याद रखिए, Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, India, Nepal, Maldives, Pakistan and Sri Lanka. राष्ट्रीय ध्वज को किसने डिजाइन किया था? राष्ट्रीय ध्वज को पिंगली वेंकैया ने डिजाइन किया था। किस टीम ने सबसे ज्यादा बार फीफा वर्ल्ड कप जीता है? किस टीम ने जीता है? देखिए सवाल पूछा गया था, ब्राजील, इसका सही आंसर होगा, जो कि 5 बार फीफा वर्ल्ड कप जीता है। और ये जो फीफा वर्ल्ड कप किससे संबंधित है? फुटबॉल से संबंधित है। भारत के सबसे बुजुर्ग यानी ज़्यादा उम्र के प्रधानमंत्री कौन हैं? क्या सवाल पूछा गया होगा कि सबसे बुजुर्ग वयस्क में कौन प्रधानमंत्री बने थे? सही आंसर होगा मोरारजी देसाई, जिनको कि 81 वर्ष हुआ था वो प्रधानमंत्री बने थे। नेक्स्ट सवाल है ड्रीम्स फ्रॉम माय फादर, ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? बराक ओबामा, इसका सही आंसर होगा ड्रीम्स फ्रॉम माय फादर पुस्तक के लेखक। दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था कुचिपुड़ी नृत्य जो है, कुचिपुड़ी नृत्य ये कहाँ में, कहाँ प्रचलित है, किस राज्य में प्रचलित है? आंध्र प्रदेश इसका सही आंसर होगा। कोलेरू झील कहाँ पर स्थित है? ये भी आंध्र प्रदेश में स्थित है। आंध्र प्रदेश का कृष्णा जिले में स्थित है कोलेरू झील। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। सवाल पूछा गया था मोआत्सु फेस्टिवल ये किस राज्य में मनाया जाता है? मोआत्सु फेस्टिवल जो मोआत्सु त्योहार है ये नागालैंड में मनाया जाता है। अगला सवाल देखते हैं, कैलाश सत्यार्थी किस क्षेत्र में कार्य कार्य करते थे? समाज सेवी, ये एक समाज सेवी है, सवाल पूछा गया था। सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पर स्थित है? कुंडनकुलम में स्थित है सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट। और कुंडनकुलम ये तमिलनाडु का एक सिटी है, याद रखिए। नेक्स्ट है IPAB, इसका Full form क्या है? IPAB, आई से हो गया इंटेलेक्चुअल, पी से हो गया प्रॉपर्टी, ए से हो गया अपीलेट, बी से हो गया बोर्ड। तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी अपीलेट बोर्ड इसका सही आंसर होगा, ये सवाल पूछा गया था। अर्जुन अवार्ड जो होता है, अर्जुन पुरस्कार, ये किससे संबंधित है? सही आंसर हो जाएगा खेल यानी स्पोर्ट्स से संबंधित है। अगला सवाल देखते हैं। सवाल पूछा गया था कि poverty and un British rule in India, इस पुस्तक के लेखक कौन है? दादा भाई नारोजी, इसका सही आंसर होगा poverty and un British rule in India पुस्तक के लेखक। दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था पानामा पेपर लीक ये किस कंपनी से संबंधित है? मोसेक फो कंपनी से संबंधित है। अगला सवाल देखते हैं, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक कौन है? विक्रम साराभाई, इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर कौन सा है? इसका सही आंसर होगा परम 8000, ये भारत का पहला सुपर कंप्यूटर है, याद रखिएगा। और इसका स्थापना कब किया गया था, इसको लॉन्च किया गया कब किया गया था? 1991 को। और विश्व का सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर कौन सा है? CDC 6600। और इसको डिजाइन कौन किया था? सेमूर क्रे। इसलिए दोस्तों सुपर कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? सेमूर क्रे को कहा जाता है, ये नाम को याद रखिए। अगला सवाल पूछा गया था 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य का घनत्व सबसे अधिक है? सी आंसर होगा दोस्तों बिहार का जन घनत्व जो पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे अधिक है। तो दोस्तों 16 जनवरी तक, 17 फरवरी से 16 जनवरी तक जितने भी NTPC एग्जाम में पूछे गए थे static gk के सवाल वो कंप्लीट हो चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं अब 16 जनवरी से 4 जनवरी तक और उसके बाद 4 जनवरी से 28 दिसंबर तक इस तरह से चलेंगे। तो सवाल पूछा गया था दोस्तों नेशनल साइंस डे कब मनाया जाता है? सी आंसर होगा दोस्तों नेशनल साइंस डे 28 फरवरी को मनाया जाता है, याद रखिए 28 फरवरी को। नेक्स्ट पूछा गया था नाट्य शास्त्र इसके लेखक कौन है, रचनाकार कौन है? भरत मुनि, याद रखिए भरत मुनि इसके लेखक हैं। 2011 की जनगणना में भारत का लिंगानुपात क्या था? 943। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुआ था? अप्रैल महीना 1973 से शुरुआत हुआ था। ओके, और अब तक हमारे भारत में कितने टाइगर रिजर्व हैं? 50 टाइगर रिजर्व हैं। सबसे पहला टाइगर रिजर्व कौन था, कौन सा था? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, जो कि उत्तराखंड में स्थित है। अगला सवाल पूछा गया था, आरबीआई का स्थापना कब हुआ था? 1 अप्रैल 1935 को हुआ था। और वर्तमान के समय में आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। और Reserve Bank of India Act कब पारित हुआ था? 1934 को। ये भी सवाल पूछा जाता है। आरबीआई का नेशनलाइजेशन यानी राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? 1 जनवरी 1949 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? सवाल पूछा गया था। न्यूयॉर्क में स्थित है यूनिसेफ का मुख्यालय। और यूनिसेफ का Full form क्या होता है? यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड। इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क सिटी में और फॉर्मेशन हुआ था, ये सबसे महत्वपूर्ण है, इसको याद रखिए, 11 दिसंबर 1946 में हुआ था। और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अभी वर्तमान के समय में कौन है यूनिसेफ के? हेनरिटा एच फोरे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायरलेस टेक्नोलॉजी ब्लूटूथ, ब्लूटूथ का आविष्कार किसने किया था? जाफ हडसन इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है, पहली बार भारत में रेल कब चली थी? 16 अप्रैल 1853। और रेल दिवस कब मनाया जाता है? 16 अप्रैल को, इसीलिए। नेक्स्ट है, विश्व में प्रथम रेल कब चली थी? 1825 ईस्वी में चला था इंग्लैंड में, याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष होता है? यह सवाल पूछा गया है। 2 वर्ष होता है। और कितने अस्थायी सदस्य होते हैं? 10 अस्थायी सदस्य होते हैं। कितने स्थायी सदस्य होते हैं? 5 स्थायी सदस्य यानी परमानेंट मेंबर होते हैं। अगला सवाल पूछा गया था, सुशील कुमार किस खेल से संबंधित है? रेसलिंग खेल से संबंधित हैं। दोस्तों नेक्स्ट है, भारत में कुल कितने न्यूक्लियर रिएक्टर हैं? भारत में कुल कितने न्यूक्लियर रिएक्टर हैं? इसका सही आंसर होगा 22 रिएक्टर हैं, 22 न्यूक्लियर रिएक्टर हैं। और कितने पावर प्लांट हैं? 7 न्यूक्लियर पावर प्लांट हैं। और फास्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट कौन सा है हमारा भारत का? महाराष्ट्र का तारापुर में जो है। ओके, नेक्स्ट सवाल पूछा गया था, इंडिया आफ्टर गांधी ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? रामचंद्र गुहा इस पुस्तक के लेखक हैं। जी सैट थर्टी ये किस प्रकार का उपग्रह है? दोस्तों ये एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है जी सैट थर्टी। इसको लॉन्च कब किया गया था ये महत्वपूर्ण है, जनवरी 17 2020 को। सांबर झील कहाँ पर स्थित है? सवाल पूछा गया था, राजस्थान में स्थित है। स्वीडन का राजधानी कौन सा है? स्टॉकहोम।
नेक्स्ट दोस्तों पूछा गया था डीमोनेटाइजेशन कब हुआ था? डीमोनेटाइजेशन ये 8 नवंबर 2016 को हुआ था। सफेद क्रांति किससे संबंधित है? दुग्ध उत्पादन से यानी मिल्क प्रोडक्शन से संबंधित है। सफेद क्रांति के जनक कौन है भी सवाल पूछा गया था, वर्गीज कुरियन, इसका सही आंसर होगा। भारत का पहला बैंक कौन सा है? सही आंसर होगा भारत का पहला बैंक है बैंक ऑफ हिंदुस्तान। यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? न्यूयॉर्क में स्थित है, यूनाइटेड स्टेट का न्यूयॉर्क में स्थित है। और अगला सवाल है, भारत का प्रथम न्यूक्लियर प्लांट कहाँ पर स्थापित किया गया था? जो भारत का पहला न्यूक्लियर प्लांट है तारापुर में स्थापित किया गया था। दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था, भारत ने ओलंपिक में पहली बार यानी फर्स्ट टाइम कब भाग लिया था? सी आंसर होगा सन 1900 में लिया था, पेरिस ओलंपिक में। नेक्स्ट पूछा गया था कि तामस पुस्तक के लेखक कौन है? भीष्म साहनी, इसका सही आंसर होगा। और यूएन परीक्षा परिषद, यूएन का जो सुरक्षा परिषद है, इसमें स्थायी सदस्य कितने होते हैं? 5 स्थायी सदस्य होते हैं। ये सवाल बार बार रिपीट हुआ है। ओके दोस्तों, तो आज का वीडियो बहुत लंबा हो चुका है, आप लोग ज़्यादा समय तक वीडियो नहीं देखते हैं, तो इसलिए आज के वीडियो में इतना ही। और पार्ट 3 वीडियो में और भी हम 200 के आसपास सवाल डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम 150 के आसपास सवाल डिस्कस किए हैं, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ साथ हमारा telegram group में भी जुड़ जाइए कुछ अपडेट पाने के लिए, इसका जो pdf पाने के लिए, साथ साथ इसका जो कंप्लीट pdf है 500 क्वेश्चन का कंप्लीट pdf हमारा gk kraze Application में मिल जाएगा। वहाँ पे दोस्तों मैंने एक सबसे महत्वपूर्ण 79 पैकेज बना दिया है, 79 रुपये में एक बहुत ही बड़ा पैकेज बना दिया है। तो उसमें पिछले 5 साल के जितने भी रेलवे एग्जाम हुए थे उसमें जितने भी साइंस के सवाल पूछे गए थे, केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी, सभी को मैंने अलग से टॉपिक वाइज करके एक ई बुक भी बना दिया है। साथ साथ दोस्तों वहाँ पे आपको मैंने 2019 का Current affair, 2018 का Current affair, 2020 का Current affair सभी को टॉपिक वाइज करके शामिल कर दिया है। साथ साथ अब तक जितने भी पॉलिटिकल साइंस से सवाल पूछे गए हैं, ज्योग्राफी से सवाल पूछे गए हैं, इकोनॉमिक्स से सवाल पूछे गए हैं, computer से सवाल पूछे गए हैं, सभी का दोस्तों मैंने एक साथ कलेक्ट कर दिया है। अब तक जितने भी जो 2600 या 2700 सवाल पूछे गए हैं जीके से, सभी को मैंने कैटेगराइज कर दिया है। सबसे बेस्ट कंटेंट रहेगा दोस्तों आपका ग्रुप डी और NTPC exam के लिए, तो ज़रूर उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। सिर्फ और सिर्फ 79 रुपये में लगभग 12 से भी ज़्यादा ई बुक आपको वहाँ पे मिल जाएंगे और सभी के सभी दोस्तों to the point study material हैं, इधर उधर का कुछ भी नहीं है, बस उसी को ही आपको पढ़ना है आप अगर सक्सेस पाना चाहते हैं जीके सेक्शन में तो। और हमारा gk kraze Application में बहुत सारे मॉक टेस्ट, लगभग 150 के आसपास मॉक टेस्ट दोस्तों मिल जाएगा, वो भी फ्री में। साथ साथ Current affair topic wise, static gk के भी टॉपिक वाइज पिक्चर के साथ वहाँ पे आपको पढ़ने को मिल जाएगा। अगर आप डाउनलोड नहीं किए हैं तो अभी तुरंत डाउनलोड कर लीजिए, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, नहीं तो आप gk kraze सर्च करके प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।